इस वीडियो में हम बात करेंगे एक लैटिन मैगजीन की, जो कि इंटरप्रिटेशन से जुड़ी हुई है। मैगजीन का नाम है A verbis legis non est recedendum। जैसा कि आपको सामने दिखाई दे रहा है, A verbis legis non est recedendum। यह जो मैगजीन है वह इंटरप्रिटेशन से जुड़ी हुई है और इसका सामान्यतः शाब्दिक अर्थ होता है विधि के शब्द से विचलन नहीं होगा। अतः न्यायालय का यह प्राथमिक कर्तव्य है कि वह विधायिका के आशय का पता लगाए, और क्योंकि विधायिका ने अपना आशय विधान में प्रयुक्त शब्दों के द्वारा व्यक्त कर दिया है, अतः न्यायालय का कर्तव्य है कि वह विधायिका के आशय के आशय को, इंटेंशन को, ऑब्जेक्ट को उन्हीं शब्दों के द्वारा ज्ञात करें। अतः सामान्य नियम यह है कि कानून की भाषा के आधार पर विधायिका के आशय को ज्ञात किया जाना चाहिए और इसलिए भाषा में तोड़ मरोड़ नहीं किया जाना चाहिए। सामान्यतः कानून की भाषा से परे जाकर निर्वचन नहीं किया जाना चाहिए। इस प्रकार निर्वचन का मुख्य आधार शाब्दिक निर्वचन ही होना चाहिए, यह मैक्सिम कहता है। आइए हम केस के माध्यम से देखते हैं। केस का नाम है Babaji Kondaji Garad versus Nashik merchant cooperative bank limited Nashik. यह केस है 1984 का, सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें उच्च उच्चतम न्यायालय ने निर्धारित किया वाद के तथ्य इस प्रकार थे। महाराष्ट्र सोसाइ सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1966 की धारा तिहत्तर ख के अधीन अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के सदस्यों के लिए स्थानों का आरक्षण था। उच्चतम न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि यह विधिमान्य और आदेशात्मक है। न्यायालय ने स्पष्ट किया कि इन स्थानों को निर्वाचन की पद्धति से भरा जाना चाहिए, न कि किसी अन्य पद्धति से, जैसे कि धारा तिहत्तर ख के अधीन उपबंधित नियुक्त या सहयोजन के द्वारा जो निर्वाचन संभव न होने पर ही किया जा सकता है। अतः धारा 75 ख के निर्वाचन के न करने की दशा में पूरा निर्वाचन ही अविधिमान्य हो जाएगा। विधायी अधिनियमिति और अधीनस्थ विधायन के बीच टकराव होने की दशा में विधायी अधिनियमिति अधीनस्थ विधायन पर अधिभावी होगी। इस कारण से न्यायालय ने अधीनस्थ विधायन को और विधायी अधिनियमिति अधिनियमिति के अधिकारातीत ठहराया। Thank you दोस्तों।